तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। बज चुके हैं शाम के तीन और जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली हम लोग 12 बजे मिल रहे हैं बिहार पुलिस कांस्टेबल में और यहाँ पर जितने भी बच्चे एसएससी जीडी की या बिहार एसएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये आपकी क्लास चल रही है शाम को तीन बजे जीके जीएस की, जिसमें हम लोग top 50 questions को डिस्कस कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो आप सभी का स्वागत है, आप सभी का welcome है आपके अपने फेवरेट चैनल md classes पर। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं, मेरे सामने बहुत सारे बच्चे दिख रहे हैं, सभी को गुड इवनिंग, गुड आफ्टरनून और नमस्कार, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। तो यहाँ पे जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, आपका जो बिहार एसएससी इंटर लेवल की जो परीक्षा होने वाली है इंटर लेवल की, उसके लिए आपका कौटिल्य बैच जो है वो लॉन्च हो चुका है। तो कौटिल्य बैच जरूर ज्वाइन कर लीजिए जो बच्चे बी एस, जो आपका bihar ssc inter level की तैयारी कर रहे हैं। इसमें आपको कंप्लीट लाइव क्लासेस मिलेंगी। बिहार परीक्षाओं से संबंधित जितनी भी हमारी टीम है वो काफी एक्सपीरियंस टीम है। क्लास नोट्स आपको दिए जाएंगे, पीडीएफ मिलेगा और साथ ही साथ आपको डेडिकेटेड टेलीग्राम ग्रुप जो आपको सारी की सारी अपडेट आपके एग्जाम के लिए जो जरूरी है वो सारी की सारी अपडेट आपको प्रोवाइड करेगा। तो कौटिल्य बैच आप हमारे ऐप से जाकर परचेज कर सकते हैं, ठीक है। और बिल्कुल देर मत करिए इस बैच को खरीदने में, क्योंकि आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होने वाला है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें आज की क्लास की, तो top 50 questions आज के सेशन में आपके होंगे। तो इसके लिए बिल्कुल रेडी हैं। अगर सारे के सारे लोग अगर रेडी हैं तो एक बार थम्स अप कर दीजिए कि यस मैम हम लोग रेडी हैं और आंसर देने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। मनोज पाल, मोहम्मद आजाद, विवेकानंद कुमार दो मुक्का दे देंगे, और अनिल पासवान, विनोद कुमार चौहान, स्वाति कुमारी, माखन दास, चलिए सभी का स्वागत है। एंड ब्रजराज सिंह जी, चलिए देखते हैं, स्टार्ट कर दिया है यहाँ पे क्लास मैंने। बताइएगा, भारतीय एथलीट सोमदेव वर्मन, सोमदेव वर्मन जी का नाम आपने सुना होगा, तो ये भारत में किस खेल से संबंधित हैं या किस खेल से जुड़े हुए हैं, किसकी बात हो रही है? एथलीट सोमदेव वर्मन, तो आपको बताना है किस खेल से संबंधित है। गुड इवनिंग एस के वर्मा जी, राम राम। मा-, माखन दास जी राम राम। चलिए बताइएगा, ए आंसर आ रहा है, बी भी आंसर आ रहा है। यहाँ पे आपको बता दें राइट आंसर क्या है, लॉन टेनिस। तो सो-, सोमदेव वर्मन जी का संबंध किससे है स्पोर्ट्स में अगर हम देखें तो टेनिस से, लॉन टेनिस से इनका संबंध है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, वैसे हमारे देश में और भी टेनिस के, अभी मैंने मॉर्निंग में एक क्वेश्चन कराया था शायद आपको कि हॉल ऑफ फेम में पहली बार, पहली बार और टेनिस के हॉल, हॉल ऑफ फेम में अंतरराष्ट्रीय संस्था में किसको शामिल किया गया, तो लिएंडर पेस को किया गया था, है ना। अभी मॉर्निंग में ही मैंने आपको पढ़ाया था। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पे 2022 पैरा ओलंपिक, 2022 में एक होता है ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, क्या होता है?
ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, इसके बारे में हम काफी बार चर्चा कर चुके हैं। अब यहाँ पे बात किसकी हो रही है? पैरा ओलंपिक, और वो भी कैसा? शीतकालीन। कैसा? शीतकालीन। ये कहां पर हुआ था ये आपको बताना है। शीतकालीन पैरा ओलंपिक कहां पे हुआ था? जापान नहीं है राइट आंसर, राइट आंसर है आपका चीन। ठीक है, चीन में हुआ था। और ग्रीष्म ओलंपिक वाला आपका 2022 में कहां पे हुआ था? जापान में। और कल ही मैंने पढ़ाया था जो नेक्स्ट ओलंपिक आपका होना है, जो अगला ओलंपिक होना है, ये कहाँ पे होगा? आपके फ्रांस में होगा। कहाँ पे? फ्रांस में। ठीक है, अगले प्रश्न पर आते हैं। यहाँ देखिएगा, अगला प्रश्न एक फुल फॉर्म से है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है, ध्यान से सुनिएगा। फुल फॉर्म किसका पूछा गया है? पॉक्सो एक्ट का। पॉक्सको, पॉक्सो एक्ट का, जो कि किसके लिए है? ये यौन उत्पीड़न से सुरक्षा के लिए है। यानी कि जैसे बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जब छोटी आयु के होते हैं या छोटी उम्र के होते हैं तो वो बहुत सारी चीजों को समझ नहीं पाते हैं, और जब वो बहुत सारी चीजों को समझ नहीं पाते तो उनके साथ यौन शोषण जैसी बहुत सारी गलत बातें हो जाती हैं, और उन, और वो ये बातें अपने पेरेंट्स से या अपने मम्मी पापा या अपने माता पिता से भी नहीं कह पाते, और उनके माता पिता भी कुछ नहीं कर पाते, क्योंकि उनको लगता है कि सब लोग क्या बोलेंगे, ये ये एक कहानी है, ये सच्चाई है। लेकिन बाद में सरकार ने इसके लिए एक, एक कानून पारित किया जिसका नाम क्या है? पॉक्सो। आपको बताना है कि ये पॉक्सो एक्ट का फुल फॉर्म क्या है या फिर इस पॉक्सो एक्ट का सही, सही उत्तर क्या होगा। तो यहाँ पे मैं बता दूं, पॉक्सो एक्ट का फुल फॉर्म है प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन। ये एक्ट कब आया था? 2012 में। तो 2012 तो यहाँ पर भी लिखा है, लेकिन यहाँ पे चिल्ड्रन नहीं बल्कि चाइल्ड लिखा हुआ है, और ये चाइल्ड आपका गलत है। सही क्या है आपका? चिल्ड्रन। क्या है? चिल्ड्रन। तो याद रखिएगा ये बच्चों के लिए है एक्ट। ये कब आया था? 2012 में आया था। किस चीज के लिए है? प्रोटेक्शन के लिए है, यानी सुरक्षा प्रदान करता है। किस चीज से? बच्चों को करता है। सेक्सुअल ऑफेंसेस, यानी इनके खिलाफ जो भी कहा जाए यौन अपराध होते हैं, इनसे इनकी सुरक्षा की जाती है पॉक्सो एक्ट से। ये एक्ट आया कब था? आपके 2012 में। तो ध्यान रखिएगा चिल्ड्रन है ना कि चाइल्ड, गलत हो सकता है आपका क्वेश्चन। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, अगला प्रश्न क्या है बताइएगा। भारतीय खाद्य निगम सरकार द्वारा घोषित डैश पर किसानों से खाद्यान्न खरीदता है, यानी कि यहाँ बात किसकी हो रही है? एफसीआई की, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। तो जो फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया है वो किसानों से जब अनाज खरीदता है, किसानों से जब ग्रेन्स खरीदता है तो किस पर खरीदता है? Maximum retail price, competitive price, minimum support price या फिर डिस्काउंटेड प्राइस। तो किस पे सामान खरीदता है? एफसीआई, यानी कि फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। तो ये सामान खरीदता है आपके मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर, यानी कि एमएसपी पर सामान खरीदा जाता है। और किसानों से जब ये एमएसपी पर ले लेते हैं तो एमएसपी का फायदा क्या होता है? एमएसपी का फायदा ये होता है कि किसान को कभी भी नुकसान नहीं होता, किसान को कभी भी नुकसान नहीं होता। जैसे मान लीजिए कि अभी टमाटर कुछ दिन पहले बहुत महंगा मिल रहा था टमाटर, लेकिन बाद में टमाटर क्या हुआ, सस्ता हो गया। कहीं कहीं सुनने में आया कि महाराष्ट्र में एक दो रुपए किलो भी टमाटर बिका है। तो अब भैया किसान को तो बहुत नुकसान हो जाएगा। अब उसकी लागत ही मान लीजिए कि एक किलो टमाटर के पीछे उसकी लागत ही दो रुपए है और एक रुपए में टमाटर बिकेगा तो वो नुकसान में नहीं जाएगा। तो एमएसपी का फायदा ये होता है कि सरकार कहती है टमाटर कितना भी सस्ता होगा तब भी दस रुपए आपको सरकार देगी, तो इस पर ही एफसीआई खरीदती है, इससे किसानों को फायदा होता है। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, यहाँ पर बात किसकी हो रही है? यहाँ पे बात हो रही है सावित्री बाई फुले। सावित्री बाई फुले किसकी पत्नी थी? सावित्री बाई फुले पत्नी थी ज्योतिबा फुले की। किसकी? ज्योतिबा फुले। ज्योतिबा फुले ने किसकी स्थापना की थी? ज्योतिबा फुले ने सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी। तो इनकी वाइफ ने भी बड़ा बड़ा कंट्रीब्यूशन किया, बड़ा योगदान किया। महिलाओं के लिए जो पहला स्कूल बना था, लड़कियों के लिए जो पहला स्कूल बना था, कहाँ पर बना था आपके? अगर हम बात करें पुणे में, तो ये पुणे में पहला स्कूल कब बनाया गया जो कि लड़कियों के लिए था? तो लड़कियों के लिए स्कूल 1848 में बनाया था। किसने बनाया था? सावित्री बाई फुले जी ने। किसने बनाया था? सावित्री बाई फुले। ठीक है, नाम याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, अगला प्रश्न क्या है हमारा, बताइएगा जी। निकिता शर्मा, वी के सम्राट, जो भी बच्चे अभी क्लास देख रहे हैं, क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करेंगे तो आप ही का फायदा है। आप देखिएगा यहाँ पे अगला प्रश्न क्या है, भारत में सरकार का संसदीय स्वरूप है। ये भारत में अगर देखें तो हमारे यहाँ जो सरकार होती है, सरकार का कैसा स्वरूप है? हमारे यहाँ दो तरीके की संसद है, बाइलेटरल सिस्टम है, बाई बाइकैमरल सिस्टम है, बाइकैमरल यानी लोकसभा है और राज्यसभा है, द्विसदनीय व्यवस्था है। ये पार्लियामेंट्री सिस्टम कहाँ से लिया गया है? यानी कि ये जो हमारे यहाँ संसद में हर चीज बनती है, संसद में कानून पारित होता है, ये कहाँ से लिया गया? ब्रिटेन। बिल्कुल सही है उत्तर, यूके से लिया गया है। ठीक है, ब्रिटेन होगा आपका राइट आंसर। ठीक, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर क्या है, कौन सा शास्त्रीय नृत्य आमतौर पर विष्णु भगवान के स्त्री रूप से की कहानी बताता है? यहाँ पे किसकी बात हो रही है? भारत में कितने शास्त्रीय नृत्य हैं? भारत में कुल आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। कौन कौन से हैं? मोहिनीअट्टम, भरतनाट्यम है ना, कथक, कथकली, कुचिपुड़ी, मणिपुरी है ना, ये सारे इसके सारे आपके क्या है, सत्रिया, तो यहाँ पे आपको बताना है कि विष्णु भगवान का स्त्री रूप कौन से कौन से शास्त्रीय नृत्य में दिखता है? तो राइट आंसर होगा आपका मोहिनी अट्टम। मोहिनी अट्टम कहाँ का है? मोहिनी अट्टम केरल का शास्त्रीय नृत्य है। केरल में एक और शास्त्रीय नृत्य है आपका कथकली। कौन सा है? कथकली। तो मोहिनी रूप विष्णु भगवान का जो था उसी को प्रदर्शित करने के लिए मोहिनी अट्टम आपका शास्त्रीय नृत्य के रूप में देखा जाता है। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर क्या होगा आपका। अगला प्रश्न है, किस स्थान का दबाव वितरण सर्दियों में भारत की मौसम की स्थिति को प्रभावित करता है? यानी कि भारत में जो मौसम की स्थिति की अगर हम बात करें, जैसे अभी आप देख रहे होंगे धीरे धीरे मौसम बदलना शुरू हो गया है। अब धीरे धीरे ठंड का मौसम आ रहा है। अब आप देखिए शाम के टाइम पे निकलिए तो पहली जैसी गर्मी नहीं लगती है, हल्की हल्की ठंड लगती है। जब सुबह निकलिए गाड़ी वाड़ी पे तो और तेज ठंड लगती है। तो ये जो जलवायु या मौसम का जो परिवर्तन हो रहा है, इसके लिए उत्तरदायी कौन है? तो इसके लिए उत्तरदायी है मध्य और पश्चिमी एशिया का भाग। यानी कि भारत में अगर देखा जाए तो मध्य और पश्चिमी एशिया की वजह से भारत में जो मौसम का परिवर्तन होता है उसके लिए ये उत्तरदायी है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर आपको बताना है प्लास्टिक मनी का एक उदाहरण क्या है, किसे हम लोग प्लास्टिक मनी कहेंगे? ये ऑप्शन देखिएगा आप, अब बताइएगा इसमें से प्लास्टिक मनी हम किसको कह सकते हैं? कॉइन्स को यानी सिक्कों को, लीगल टेंडर कानूनी निविदा को। लीगल टेंडर का मतलब क्या है? लीगल टेंडर जैसे हम नोट वगैरह की बात कर रहे हैं, इनको हम कहते हैं क्रेडिट कार्ड या हार्ड कैश। हार्ड कैश का मतलब क्या होता है? जैसे आप जब कोई कॉपी अपने मोबाइल से किसी को देते हैं तो कहते हैं भैया सॉफ्ट कॉपी रख लो, और हम किसी पेज पर उसका प्रिंट आउट अगर निकाल लें और उस पेज को किसी को देते हैं तो कहते हैं ये हार्ड कॉपी है। उसी तरीके से हार्ड कैश क्या होती है? जो हमारे पास हमेशा अवेलेबल होती है, हमारी पॉकेट में होती है, जैसे ही हमने कोई सामान खरीदा तुरंत निकाल के दे दिया, वो हार्ड कैश होता है। लेकिन प्लास्टिक मनी क्या है आपका? क्रेडिट कार्ड। क्या है? क्रेडिट कार्ड। ये प्लास्टिक मनी है। मनी का मतलब क्या होता है? जो आपको सामान खरीदने में या बेचने में मदद करे। तो भैया क्रेडिट कार्ड से भी तो हम सामान खरीदते हैं, लेकिन ये कैसी मनी है? प्लास्टिक मनी है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, बताइएगा डैश खातों में कोई भी न्यूनतम शेष बनाए रखने की आवश्यकता नहीं होती है। ऐसा कौन सा खाता है इन ऑप्शंस में से जिसमें जीरो बैलेंस पर भी आप खाता मेंटेन कर सकते हैं, यानी किसी तरीके के बैलेंस को मेंटेन करने की जरूरत नहीं होती है। तो वो कौन सा खाता होता है जिसमें जीरो बैलेंस पे भी खाता आपका चलता है? तो जल्दी से आंसर दीजिएगा। डी आंसर आ रहा है, Rahul Malla C and Vishnu Bori C, Shakuntala C चलिए Hariom Kumar D, Avinash C, right answer क्या होगा आपका? डी, प्रधानमंत्री जनधन योजना। तो प्रधानमंत्री जनधन योजना में आप देखते होंगे कि जीरो रुपए पर भी आपका बैलेंस चलता है। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य बांग्लादेश और म्यांमार दोनों के साथ सीमा साझा करता है? यानी कौन सा ऐसा देश है जो बांग्लादेश और म्यांमार दोनों के साथ ही बॉर्डर क्रिएट करता है या फिर सीमा साझा करता है, बॉर्डर शेयर करता है? तो बताइएगा, नागालैंड, असम, मिजोरम, मणिपुर, इनमें से कौन सा राज्य है? जी Phulo Kumari ji D, Nitish Raja A, Prince D. चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है यहाँ पे आपका, मिजोरम। ठीक है, तो मिजोरम एक ऐसा राज्य है जो कि बांग्लादेश और म्यांमार दोनों के साथ सीमा साझा करता है। अब देखिएगा मिजोरम कहाँ है, ये वाला हिस्सा मिजोरम का है। ठीक है, अब मिजोरम इधर जो है म्यांमार से इसकी सीमा लग रही है और इधर साइड अगर हम देखें तो इसकी सीमा आपकी बांग्लादेश से भी लग रही है। किससे? बांग्लादेश से। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर क्या होगा? मिजोरम। तो बांग्लादेश और म्यांमार दोनों से ही इसकी सीमा आपकी साझा होती है। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न क्या है यहाँ पर? निम्नलिखित में से कौन सी ट्रॉफी महिला बैडमिंटन से संबंधित है? निम्नलिखित में से कौन सी ट्रॉफी ऐसी है जो कि महिला बैडमिंटन से संबंधित है? तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा? Aga Khan cup, Davis cup, FIFA world cup या उबर कप या उबेर कप? जी Phulo Kumari ji C, Manish Kumar D, MRT logo C, Shakuntala ji C, Vinod Kumar C. यहाँ पे बता दूं राइट आंसर क्या होगा आपका? उबर कप। उबर कप किससे संबंधित है? बैडमिंटन से संबंधित है। किससे? बैडमिंटन से। डेविस कप किससे संबंधित है? टेनिस से संबंधित है। आगा खां कप किससे संबंधित है? हॉकी से संबंधित है। ठीक है, और फीफा वर्ल्ड कप किससे संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है। किससे? फुटबॉल से। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य छऊ के, छऊ लोक नृत्य है, शास्त्रीय नृत्य नहीं है, आपको बता दें लोक नृत्य है छऊ, ये कई राज्यों में किया जाता है। तो आपको बताना है कि कौन से राज्य का संबंध छऊ नृत्य से नहीं है, ये आपको बताना है। उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, झारखंड। राइट आंसर क्या होगा? झारखंड आंसर आ रहा है। राजू शाह डी। आपको बता दें इसका संबंध तमिलनाडु से नहीं है। ठीक है, बाकी उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, इन तीनों ही जगहों पर आपका छऊ नृत्य किया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति, यानी कि अब जैसे मान लीजिए कि बिहार बिहार के राज्यपाल की नियुक्ति करनी है, यानी कि गवर्नर साहब की नियुक्ति करनी है, अपॉइंटमेंट करना है, तो ये कौन करता है? तो गवर्नर साहब की नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे, यानी कि प्रेसिडेंट करेंगे। ठीक है, तो राइट आंसर क्या होगा? आपका प्रेसिडेंट। और प्रेसिडेंट की नियुक्ति कौन करता है? मैंने सुबह आपको बताया था, प्रेसिडेंट की नियुक्ति या शप, शपथ कौन दिलाता है? सीजेआई। कौन? सीजेआई, यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ठीक, इस समय राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू। सीजेआई कौन है? डी वाई चंद्रचूड़। अगले प्रश्न पर आते हैं, श्रीमंत शंकर देव इनको किस नृत्य शैली के लिए जाना जाता है? किसकी बात हो रही है? श्रीमंत शंकर देव। तो आपको बताना है इनको किस नृत्य शैली के लिए हम लोग जानते हैं? मोहिनीअट्टम, कुचिपुड़ी, सत्रिया या या रच, आपका क्रिएटिव डांस या जिसमें मिला जुला स्वरूप होता है। तो किसके लिए इन्हें हम जानते हैं? तो यहाँ पे आपको बता दें सत्रिया नृत्य के के कहा जाए कि इसको उत्कर्ष पे पहुंचाने के लिए या इसके विकास के लिए इनको जाना जाता है श्रीमंत शंकर देव जी को। सत्रिया कहाँ का डांस है आपका? सत्रिया हमारे आठ शास्त्रीय नृत्यों में से एक है और ये कहाँ का है आपके? असम का। कहाँ का है? असम का। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक मात्रा और माप की इकाई की गलत जोड़ी है? अब यहाँ पे क्या दी है? भौतिक मात्रा, और यहाँ क्या दी है आपकी इकाई। तो आपको बताना है कि कौन सा इसमें से गलत है। तो जल्दी से बताइएगा कि कौन सा गलत है। शक्ति का मात्रक वाट है, यानी पावर का वाट है, प्रेशर का न्यूटन है, फ्रीक्वेंसी का हर्ट्ज है और एनर्जी का जूल है। तो कौन सा गलत है और जो गलत है उसका सही क्या है ये भी आपको बताना है। ठीक है, तो जो गलत है उसका सही कौन सा होगा ये भी आपको बताना है। चलिए देखते हैं, बी आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही है, क्योंकि दाब का क्या होता है? दाब का पास्कल होता है। क्या होता है? पास्कल। और पास्कल को हम लोग एक और फॉर्म में बोलते हैं। पास्कल को और क्या बोला जा सकता है? जल्दी से बताइएगा क्या बोला जा सकता है पास्कल को? Newton per metre square, newton per metre square, ये होता है दाब का। ठीक है, बाकी पावर का वाट होता है, फ्रीक्वेंसी का हर्ट्ज होता है, एनर्जी का जूल होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर क्या है, मिनी संविधान शब्द का प्रयोग भारत के किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के लिए किया जाता है? अब यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा अमेंडमेंट है जिसे हम क्या कहते हैं? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसे कहा जाता है या मिनी संविधान किसे कहा जाता है? अड़तीसवें संशोधन, बयालीसवें, चालीसवें या चौवालीसवें? चलिए, लाइक बटन अभी तक हिट नहीं हुआ है, लाइक जरूर कर दीजिए जिससे कि आपको भी काफी ज्यादा फायदा होने वाला है। तो लाइक बटन जरूर हिट कर दीजिए और क्लास को शेयर भी कर दीजिए। अब यहाँ पे देखिएगा राइट आंसर क्या है, बयालीसवां संशोधन। ठीक है, बयालीसवें संशोधन के अंतर्गत कई सारे संशोधन किए गए।
प्रस्तावना लाई गई, मौलिक कर्तव्यों पर बात हुई, ठीक है। तो इस वजह से इसे हम लोग क्या कहते हैं, इस संशोधन के द्वारा बहुत ज्यादा सुधार हुए थे, इसकी वजह से इसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के रूप में जानते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, एक योजना से है, अंत्योदय अन्न योजना, इसकी शुरुआत या इसका प्रारंभ भारत में किस वर्ष किया गया था? ये किस लिए दिया जाता है? ये रियायती मूल्यों पर, रियायती मूल्यों पर अनाज देने के लिए किया जाता है। रियायती मूल्यों पर अनाज देने के लिए ये योजना आपकी चलाई जाती है। तो इसकी शुरुआत कब हुई थी, किस वर्ष इसकी शुरुआत हुई थी? बी आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है। तो 25 दिसंबर, 25 दिसंबर 2000 को इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय में। अगला प्रश्न देखिएगा, डैश, अब यहाँ पे बड़ा बड़ा ही ध्यान से देखिएगा तब बताइएगा। गांधी जी ने कि इस कौन से शहर, मतलब एक शहर था, कहाँ का था? गुजरात, आपके अहमदाबाद की बात हो रही है। अहमदाबाद में कपास मिल यानी कॉटन मिल के मालिकों के और श्रमिकों के बीच विवाद को सुलझाने के लिए अहमदाबाद में सत्याग्रह किया था, जिसे हम अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन कहा जाता है, मिल मजदूर आंदोलन। तो आपको बताना है ये आंदोलन कब हुआ था, किस वर्ष हुआ था? अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन 1918, बिल्कुल सही है, ठीक है। यहाँ पे बोनस को लेकर काफी ज्यादा विवाद हुआ था, ठीक है, क्योंकि उस समय महंगाई बहुत बढ़ चुकी थी। महंगाई किस वजह से बढ़ी थी? प्रथम विश्व युद्ध की वजह से, प्रथम विश्व युद्ध की वजह से। और ये ये लोग कह रहे थे जो बोनस आपको दिया जाता था उसे हम वापस ले लेंगे, तो इन लोगों ने गांधी जी को बुलाया और यहाँ पे, पे भूख हड़ताल की गई, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा क्या है, भारत का अटॉर्नी जनरल भारत सरकार का क्या होता है? अटॉर्नी जनरल। अच्छा, अटॉर्नी जनरल से संबंधित अनुच्छेद या इससे संबंधित आर्टिकल कौन सा है, फटाफट से बताइएगा कौन सा आर्टिकल संबंधित है अटॉर्नी जनरल से। तो अटॉर्नी जनरल होता क्या है? अटॉर्नी जनरल से संबंधित छिहत्तर है, बिल्कुल सही है उत्तर, 76 है। मुख्य लेखाधिकारी, मुख्य विधि अधिकारी, मुख्य लेखा परीक्षक अधिकारी, मुख्य चुनाव अधिकारी क्या होता है? तो मुख्य विधि अधिकारी होता है, चीफ लॉ ऑफिसर, ठीक है। यानी कि ये ये सरकार का लीगल एडवाइजर होता है। क्या होता है? लीगल एडवाइजर। इनका कार्यकाल कैसा होता है? इनका कार्यकाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत चलता है, यानी कि at the pleasure of the president, at the pleasure of the president, यानी कि जब तक राष्ट्रपति चाहे तब तक ये अपने पद पर बने रह सकते हैं, प्रसाद पर्यंत, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा किससे है आपका? अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, भारत के संविधान के अनुसार राष्ट्रपति निम्नलिखित को अपने हस्ताक्षर सहित लिखकर अपने पद से इस्तीफा दे सकता है। यानी कि अगर भारत के राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र देना हो तो वो अपना त्यागपत्र किसको देंगे, ये बात आपसे पूछी जा रही है कि अपना त्यागपत्र देंगे किसको अगर देना हो तो। ठीक है, तो जल्दी से बताइएगा। मुख्य चुनाव आयुक्त, राज्य के सभा, राज्य के सभापति, राज्यसभा के सभापति, भारत के मुख्य न्यायाधीश या उपराष्ट्रपति, किसको देंगे? भारत के संविधान के अनुसार राष्ट्रपति निम्नलिखित को अपने हस्ताक्षर सहित लिखकर अपने पद से इस्तीफा दे सकते हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त, राज्यसभा के सभापति, भारत के मुख्य न्यायाधीश या उपराष्ट्रपति। डी होगा उत्तर। अब यहाँ पे एक एक चीज आप लोगों ने नोटिस की, क्या सभी ने एक चीज नोटिस की कि भारत का जो राष्ट्रपति होता है वो त्यागपत्र डेप्यूटी प्रेसिडेंट को देता है या, या वाइस प्रेसिडेंट को देता है। वाइस प्रेसिडेंट यानी जो उपराष्ट्रपति हैं। और भारत में राज्यसभा का जो सभापति होता है वो उपराष्ट्रपति ही होता है। राज्यसभा के जो सभापति होते हैं वही उपराष्ट्रपति होते हैं। तो दोनों ही ऑप्शन आपका यहाँ पर इस हिसाब से सही है। ठीक है, तो राज्यसभा के सभापति, लेकिन अगर एक हम पद की जब भी बात होगी, जब पद की बात आएगी तो पद की बात में हमेशा आप वाइस प्रेसिडेंट रखिएगा, ये मत लिखिएगा कि राज्य के सभापति। ये बात अलग है कि वही होते हैं, लेकिन प्रावधान किसके लिए किया गया है? प्रावधान किया गया है उपराष्ट्रपति। जैसे उपराष्ट्रपति को जब सैलरी की बात आती है तो उपराष्ट्रपति को सैलरी उसके राष्ट्रपति पद की नहीं मिलती, उसको सैलरी उसके राज्यसभा के सभापति होने के नाते मिलती है। ठीक है, तो यहाँ पे इस बात का ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष ये शब्द किसके द्वारा जोड़े गए थे? यानी सोशलिस्ट, सेक्युलर, ये सारे शब्द जो है ये किस किस अमेंडमेंट द्वारा जोड़े गए? जी 1976 बयालीसवां संशोधन। इसी को अभी हम लोग क्या कह रहे थे? इसी को हम लोग अभी मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कह रहे थे। क्या कह रहे थे? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। बताइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे जितने मार्क कर लीजिए उतना कम है। Very very important question, very important question. बताइएगा, भारत का जो कैग होता है, कैग यानी कि भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, कंट्रोलर ऑडिटर एंड जनरल, इनको अगर अपने पद पर, अब देखिएगा यहाँ क्या कहा जा रहा है कि ये ये ऑडिट रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करते हैं, क्योंकि ये किसके खातों की जांच करते हैं, ये सरकार के खातों की जांच करते हैं। किसके खातों की जांच करते हैं? सरकार के खातों की जांच करते हैं। तो जब ये जांच करते हैं तो वो जब रिपोर्ट पूरी तैयार कर लेते हैं कि भैया ये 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 चीजें पाई गई हैं, तो ये रिपोर्ट प्रस्तुत किसको करते हैं, प्रेजेंट किसको करते हैं? ये प्रेजेंट करते हैं भारत के राष्ट्रपति को डायरेक्ट, यानी भारत के जो प्रेसिडेंट हैं उन्हीं को करते हैं, क्योंकि इनकी नियुक्ति भी किसके द्वारा की जाती है, इनकी नियुक्ति भी भारत के राष्ट्रपति द्वारा ही की जाती है। और इस समय कैग कौन है? पुनपुन जी ने बताया बिल्कुल सही, गिरीश चंद्र मुर्मू, यानी कि जीसी मुर्मू। और कैग के लिए आर्टिकल कौन सा है? 148। इनके इनके संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? 148। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, स्वतंत्र भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश, यानी कि जब अपना भारत क्या हो गया था, स्वतंत्र जब हो गया था, कब? 1947 में 15 अगस्त को। तो उसके बाद पहले मुख्य न्यायाधीश यानी कि पहले सीजेआई भारत में कौन बने थे? पहले मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? चलिए 148 तो कानिया आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही है। तो हरिलाल जे कानिया, इनको कभी-कभी आप देखेंगे एच जे कानिया के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? एच जे कानिया, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर। अच्छा, अगले प्रश्न से पहले जो बच्चे बाद में जुड़े हैं मैं उनको फिर से बता दूं कि जो भी बच्चे बिहार एसएससी इंटर लेवल की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए MD classes quarterly batch start कर रहा है और स्टार्ट हो भी चुका है। तो इस क्वार्टरली बैच में अगर आप शामिल होना चाहते हैं तो फटाफट से हमारे ऐप को डाउनलोड करके ऐप से आप अपना परचेज कर सकते हैं। इसमें आपको पूरी लाइव क्लासेस कंप्लीट मिलेंगी, पूरी की पूरी अनुभवी टीम आपको पढ़ा रही होगी, एक्सपीरियंस टीम होगी, क्लास के जितने भी नोट्स होंगे, पीडीएफ होंगे, वो सारी चीजें मिलेंगी। साथ ही साथ जो टेलीग्राम चैनल है हमारा, उस टेलीग्राम चैनल से आपको डेली अपडेट भी मिलता रहेगा, जो भी चीजें आपके लिए जरूरी होंगी, ठीक है। अब देखिएगा अगला प्रश्न क्या है हमारा यहाँ पर। अगला प्रश्न, अच्छा ये प्रहार बैच भी आप देख लीजिए, ये तो एसएससी इंटर लेवल की बात हुई। अगर हम प्रहार बैच की बात करें तो यहाँ पे आप 799 की बजाय आप 499 में हमारा प्रहार बैच जो कि एसएससी जीडी 2024 के लिए है, ये पेड बैच है। यहाँ पे आपको डिटेल में क्लासेस आपको कराई जा रही हैं, सारी की सारी आपको जीडी से संबंधित जो अनुभवी टीम है वही आपको पढ़ा रही है। तो ये प्रहार बैच भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो जल्दी करिए क्योंकि कोर्स निकल जाएगा तो फिर फायदा ही क्या होगा। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर क्या है, यहाँ पे गंगौर का त्योहार, गंगौर का जो त्योहार है वो निम्नलिखित में से किस किस हिंदू देवी की पूजा के लिए मनाया जाता है? गंगौर का जो त्योहार है वो किस देवी के लिए मनाया जाता है? सरस्वती जी, काली जी, लक्ष्मी जी या पार्वती जी? तो किसको समर्पित है गंगौर का त्योहार? और लाइक नहीं अभी तक हिट हो रहा है भैया, लाइक जरूर कर दीजिए, इससे आपका भी फायदा है, आपको डेली क्या मिलती रहेगी क्लास की अपडेट, ठीक है।
तो क्लास को लाइक भी कर दीजिए। क्या कह रहे हैं मैम, अभी ग्यारह में हूँ, एसएससी की तैयारी कर रहा हूँ। रोइए मत, रोने की जरूरत नहीं है। आप देखिएगा यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा आपका, पार्वती जी। ठीक है, तो गंगौर का त्योहार किस देवी के लिए मनाया जाता है? माता पार्वती के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न क्या है, डैश को कोशिका के पावर हाउस या फिर हिंदी में से क्या कहते हैं, ऊर्जा गृह। ऊर्जा गृह के रूप में जाना जाता है। किसकी ऊर्जा गृह? सेल, यानी कि कोशिका की। तो किसको कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, राइबोसोम या फिर न्यूक्लियस, यानी कि जो आपका केंद्रक होता है। तो किसको कहा जाता है सेल का पावर हाउस, यानी जो पूरी की पूरी सेल होती है, अब इस सेल को जो ऊर्जा मिलती है वो सेल को ऊर्जा किससे मिलती है, ये आपको बताना है। राइट आंसर क्या होगा आपका, माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, तो माइटोकॉन्ड्रिया को इसीलिए पावर हाउस कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिएगा, क्षेत्रफल की दृष्टि से, यानी कि हम बाई एरिया अगर देखें, बाई एरिया, तो भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश कौन सा है? इसमें अगर हम देखें तो भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश कौन सा है एरिया वाइज, यानी कि क्षेत्रफल की दृष्टि से बात हो रही है। नेपाल, भूटान, श्रीलंका या म्यांमार? तो जल्दी से बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। अजीत गुप्ता जी बी, यहाँ पे राइट आंसर होगा आपका भूटान। ठीक है, नेपाल भी भूटान से बड़ा है, श्रीलंका भी बड़ा है और म्यांमार भी बड़ा है। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, भूटान। भूटान की की राजधानी क्या है? थिम्पू। यहाँ की करेंसी क्या है? नगल्ट्रम। क्या है? नगल्ट्रम। ठीक है, भूटान में क्या होते हैं? नरेश। क्या होते हैं? नरेश, यानी राजा। ठीक है, अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या है यहाँ पर, बताइएगा। डैश एक अंतरराष्ट्रीय संस्था है, यानी कि एक इंटरनेशनल लेवल की इंस्टीट्यूट है जो विभिन्न देशों की, देशों को सर, की सरकार को पूंजी उधार देती है, यानी कैपिटल या कहा जाए पैसा लोन के तौर पर देती है। किनको? अलग अलग देशों को, देशों की सरकारों को। तो देशों की सरकारों को पैसा देने का काम कौन करता है? अंतरराष्ट्रीय स्तर पर, इंटरनेशनल लेवल पर। SBI, RBI, central bank of India या world bank? World bank answer आ रहा है, बिल्कुल सही है उत्तर। तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? अमेरिका में है, यूएसए, यूएसए के वॉशिंगटन डीसी में, वॉशिंगटन डीसी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पे। अगला प्रश्न क्या है आपके लिए?
तेल को वनस्पति घी में बदलने के लिए, यानी कि अगर तेल है, अब उस तेल से हमें क्या बनाना है? वनस्पति घी बनाना है, तो इसमें कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? यानी कि एक तरीके से प्रेरक के रूप में, उत्प्रेरक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है या कैटलिस्ट के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है और उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? ठीक है, अगर तेल से वनस्पति घी बनाना है तो कौन सी प्रक्रिया कहलाती है? हाइड्रोजनाइज हाइड्रोजनाइजेशन, यानी कि आपका हाइड्रोजनीकरण, क्योंकि इसमें क्या मिलाया जाता है? हाइड्रोजन मिलाया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पे। अब ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन मुझे पता है कि 50 परसेंट लोगों को ये क्वेश्चन नहीं आता होगा। मैं लिख के दे दूं कि 50 परसेंट लोगों को ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल भी नहीं आता होगा। शेयर नहीं कर रहे हैं आप लोग, मुझे दिख रहा है कि शेयरिंग नहीं हो रही है। शेयर और लाइक जरूर कर दीजिए। अब यहाँ पे देखिएगा, पूछा गया है कि भारत के अटॉर्नी जनरल के रूप में नियुक्ति के लिए, यानी कि अगर कोई भारत में अटॉर्नी जनरल बनना चाहता है तो उसके लिए योग्यता चाहिए। योग्यता तो बहुत सारी है, लेकिन अटॉर्नी जनरल बनने के लिए किसके समान योग्यता होनी चाहिए, यानी जो योग्यता किसी और में भी होनी चाहिए वही सेम योग्यता की डिमांड की जाती है अटॉर्नी जनरल के लिए भी। तो किसके समान होनी चाहिए? भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान, किसी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान, प्रसिद्ध वकील के समान, भारत के सॉलिसिटर जनरल के समान। तो किसके समान होनी चाहिए योग्यता अगर आपको भारत का अटॉर्नी जनरल बनना है, महाधिवक्ता बनना है तो? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा कि भारत के सीजेआई यानी कि चीफ जस्टिस या मुख्य न्यायाधीश बनने के लिए जो योग्यता चाहिए, ठीक है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए जो योग्यता चाहिए, सीजेआई या न्यायाधीश बनने के लिए, वही योग्यता आपकी यहाँ पर भी जरूरी होती है अटॉर्नी जनरल के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, प्रथम बौद्ध संगीति यानी कि फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल कहां पर आयोजित, किसके समय पर आयोजित की गई थी? अजातशत्रु, अशोक, कनिष्क या कालाशोक, किसके समय पर हुई थी? जी अजीत गुप्ता जी का आंसर आ रहा है सी, फिर आंसर आ रहा है अजातशत्रु, कीर्ति मिश्रा ए, मनोज पाल ए, चलिए नीतीश मेरा सही था, अच्छा चलिए सही है। अब देखिएगा यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा आपका? अजात शत्रु। अजात शत्रु के समय में हुई थी। अजात शत्रु किस वंश का था? हर्यक वंश का था। हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? बिंबसार। कौन था? बिंबसार। बिंबसार का बेटा कौन था? अजात शत्रु। अजात शत्रु, ठीक है। और इसका बेटा कौन था? उदायन। कौन था? उदायन, जिसने राजधानी कहाँ की थी? पाटलिपुत्र। कहाँ की थी? पाटलिपुत्र। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, अब देखिएगा, ये बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा, ध्यान से देखिएगा, फिर आंसर करिएगा। जल्दबाजी में इस क्वेश्चन का आंसर मत करिएगा, ठीक है, कि जल्दबाजी में इस क्वेश्चन का आंसर कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन क्या है आपका कि गांधी जी ने लंगोटी को अपनी पोशाक के रूप में क्यों अपनाया, या कहा जाए कि जो एक तरीके से वो जो हुलिया, या कहा जाए जिस तरीके से यहाँ पे कहने का क्या मतलब है, जिस तरीके से वो धोती एकदम ऊपर करके पहन लेते थे और ऊपर कुछ भी नहीं पहनते थे, नंगे ही रहते थे, तो नीचे जो धोती एकदम ऊपर करके पहनते थे, तो ये हुलिया या ये ये जो इन्होंने पोशाक अपनाई थी, ये क्यों अपनाई थी, इसका कारण क्या था? ये सुझाव गोखले जी ने इनको दिया था इस वजह से। दूसरा, गरीबों के प्रति अपनी करुणा व्यक्त करने के लिए किया था, या फिर ये इनकी पहली हाथ से बनाई गई रचना थी, या इनमें से कोई नहीं। अच्छा, यहाँ पे ये ऑप्शन आपका रिपीटेड है, चार ही ऑप्शन है आपके, ठीक है, ये चार ही ऑप्शन है आपके, पांचवा मत कंसीडर करिएगा। तो क्या हो सकता है कारण? दूसरा कारण एकदम सही है, क्योंकि वो मानते थे कि गरीबों के प्रति करुणा व्यक्त करनी है या बराबरी दिखानी है, समानता दिखानी है कि हम भी आप जैसे ही है, इसीलिए गांधी जी ने ये पोशाक धारण कर रखी थी। ठीक है, अगले प्रश्न पर आते हैं। यहाँ देखिएगा अगला प्रश्न क्या है आपका, खासी पहाड़ियां। अच्छा, ये क्वेश्चन हम आपको देंगे कैसे, क्वेश्चन ऑफ द डे के रूप में, क्यूओडी के रूप में है। इसका आंसर आप सबको करना है। कहाँ करना है? कमेंट बॉक्स में। आज की इस क्लास में हम आपको आंसर इसका नहीं देंगे, इसका आंसर आपको खुद सर्च करके, रिसर्च करके कमेंट बॉक्स में आंसर करना है इसका। ठीक है, अब बताइएगा, खासी पहाड़ियां के ऊपर मासिन राम है, मासिन राम जहां पे सबसे अधिक वर्षा होती है, ठीक है, दुनिया में। तो आपको बताना है सबसे अधिक औसत वर्षा होने वाला जो क्षेत्र है वो खासी के किस पार्ट में है या फिर खासी के किस हिस्से में है। इसका आंसर कहाँ करेंगे? कमेंट बॉक्स में। अगले प्रश्न पर आते हैं, बताइएगा Dada Saheb Phalke life time achievement award, अभी हाल ही में इसका अनाउंसमेंट हुआ है, तो ये Dada Saheb Phalke life time achievement award इस बार यानी 2023 का किसे दिया गया है, किसे दिया गया है, किसके लिए अनाउंस किया गया है? राइट आंसर क्या होगा? वहीदा, बिल्कुल सही है, वहीदा रहमान जी को लाइफ टाइम अवार्ड दिया गया है। दादा साहब फाल्के ने कौन सी पिक्चर बनाई थी? हरिश्चंद्र पिक्चर इन्होंने बनाई थी। पहला दादा साहब फाल्के किसे दिया गया था? देविका रानी जी को। किसको? देविका रानी। ठीक है, अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या है।
जिब्राल्टर जल जलडमरू मध्य निम्नलिखित में से किन दो महाद्वीपों के बीच है? जलडमरू मध्य क्या होता है? जब दो भूस्थल, दो भूस्थल के बीच से जो पतले, पतला सा जो रास्ता होता है समुद्र के बीच, समुद्र के बीच जो पतला सा रास्ता होता है उसे कहते हैं जलडमरू मध्य। तो आपको बताना है कि जिब्राल्टर जलडमरू मध्य किन दो महाद्वीपों के बीच में है, तो जल्दी से बताइएगा। यूरोप और अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका या एशिया। तो राइट आंसर क्या होगा आपका यहाँ पर? ए, ठीक है, यूरोप और अफ्रीका के बीच में, क्योंकि अगर हम देखें तो यूरोप की जो आखिरी कंट्री है जलडमरू मध्य के पास वो स्पेन है, और अफ्रीका कॉन्टिनेंट जहां पे शुरू होता है यहाँ पर सबसे कोने पर आपका पड़ता है मोरक्को। क्या पड़ता है? मोरक्को, जहां से कौन आया था? इब्न बतूता। तो मोरक्को और स्पेन, इन दोनों के बीच में जो जलडमरू मध्य है आपका वो कौन सा है? जिब्राल्टर, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से किस धातु में सबसे अधिक ताप चालकता होती है? यानी जो सब, जो हीट होता है, हीट वो सबसे ज्यादा किसमें कंडक्टिविटी होती है, यानी कि बहुत तेजी से। अब यहाँ पे अगर, अगर मान लीजिए यहाँ पर हमने आग लगाई तो ये आग जो है ये मान लीजिए बहुत लंबी छड़ होती तीन चार मीटर, तो वो अगले छोरे पर, अगले सिरे पर सबसे जल्दी किसमें पहुंचेगी? सबसे जल्दी किसमें पहुंचेगी? सबसे जल्दी वो पहुंचेगी, जैसे यहाँ पर है और यहाँ से यहाँ पे पहुंचने में सबसे तेज कहाँ पहुंचेगी? चांदी में, यानी कि सिल्वर में, ठीक है। अच्छा, आज मॉर्निंग में मैंने एक क्वेश्चन कराया था, क्या कराया था कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग कंट्री, यानी सबसे बड़ा उत्पादक चांदी का कौन सा देश है? तो सबसे बड़ा उत्पादक आपका मैक्सिको है। कौन सा? मैक्सिको में सबसे ज्यादा चांदी उत्पादित की जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, यहाँ बताइएगा काली मिट्टी, काली मिट्टी यानी ब्लैक सॉइल, तो ब्लैक सॉइल जो है वो किस फसल से संबंधित है, या ब्लैक सॉइल में सबसे अच्छी कौन सी फसल होती है? जी, चाय की, गेहूं, गन्ने की, गेहूं की या कपास की? डी आंसर आ रहा है, स्मृति शाह, प्रिया, प्रियम कुमारी, बिल्कुल सही है, कपास इज द राइट आंसर. अब यहाँ पे अगर इंडिया में बात करें तो इंडिया में जो काली मिट्टी का सबसे बड़ा क्षेत्र है वो काली मिट्टी का क्षेत्र आपके गुजरात और महाराष्ट्र में है। कहाँ पे? गुजरात और महाराष्ट्र। यही कारण है कि यहाँ पे कपास की खेती सबसे ज्यादा होती है, और कपास की खेती सबसे ज्यादा होने की वजह से हमारे यहाँ पे टेक्सटाइल इंडस्ट्री, टेक्सटाइल यानी कि जो कपड़ा उद्योग है वो सबसे ज्यादा यही दोनों जगह पर है, गुजरात और महाराष्ट्र में ही है, क्योंकि काली मिट्टी बहुत होती है। काली मिट्टी में एक चीज और बहुत होती है, मूंगफली। मूंगफली की खेती भी काली मिट्टी में बहुत अच्छे से की जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सा उपग्रह जुपिटर यानी कि बृहस्पति का नहीं है? इसमें से तीन बृहस्पति के हैं। तीन किसके हैं? तीन बृहस्पति के हैं। एक जो है वो बृहस्पति का नहीं है, वो कौन सा है आपको बताना है जी। राइट आंसर क्या होगा? फोबोस मंगल का है, बिल्कुल सही बात है। तो फोबोस जो है वो किसका उपग्रह है या किसका सैटेलाइट है? मार्स का। मार्स यानी आपके मंगल का। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से कौन किसी भी राज्य की महिला मुख्यमंत्री नहीं रही है? यानी आज तक किसी भी राज्य की ये महिला मुख्यमंत्री के तौर पर नहीं बनी है। कौन है इनमें से? फटाफट से देख लीजिएगा, ऑप्शन देख लीजिए। वसुंधरा राजे सिंधिया, उमा भारती, सुमित्रा महाजन, राबड़ी देवी। इसमें से क्या होगा राइट आंसर? चलिए देखते हैं कौन बताता है। कौन एक भी बार महिला मुख्यमंत्री के तौर पर नहीं बनी है? ठीक है, Subhash Kumar Singham C, Shyam Veer B and Punpun Bihar, Uma Bharti, Anshu Kumari, Raju Shah B, Uma Bharti. चलिए राबड़ी देवी बिहार की थी, बिल्कुल सही है। यहाँ पे सुमित्रा महाजन नहीं है। सुमित्रा महाजन अगर 2014 में देखा जाए तो 2014 में जब लोकसभा बनी थी नई, तो लोकसभा स्पीकर के रूप में थी। क्या थी? लोकसभा स्पीकर के रूप में थी, लेकिन आज तक कहीं की मुख्यमंत्री नहीं बनी है। वसुंधरा राजे सिंधिया जो है वो राजस्थान की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। उमा भारती जो है वो मध्य प्रदेश की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। अगर राबड़ी देवी जी की बात करें तो ये बिहार की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं, लेकिन सुमित्रा महाजन कहीं की मुख्यमंत्री नहीं रही हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, कितने देश संयुक्त राष्ट्र जनरल असेंबली यानी कि अंगा, अंगा के कितने सदस्य देश हैं? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में कितने सदस्य हैं? फटाफट से बताइएगा। अंगा, चलिए ए, ए भी, ए कौन दे रहा है भाई? 164 कौन दे रहा है? 193 है। ठीक है, कितने हैं? 193। यूनाइटेड नेशंस का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? यूनाइटेड नेशंस की अगर हेडक्वार्टर की बात करें तो ये आपके न्यूयॉर्क में है। कहाँ पर है?
न्यूयॉर्क, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न क्या है? The tallest peak in peninsular India, यानी कि अगर हम प्रायद्वीपीय भारत की बात करें, प्रायद्वीपीय भारत यानी जो तीन ओर से किससे घिरा हुआ है? जल से। तो आपको बताना है इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है प्रायद्वीपीय भारत पेनिनसुलर इंडिया की, the highest peak of peninsular India, Anamalai, बिल्कुल सही है। अनामुड़ी भी इसे कहते हैं। इसकी टोटल ऊंचाई कितनी है? इसकी टोटल ऊंचाई कोई बता सकता है? जल्दी से बताइएगा। अन्नामुड़ी की टोटल हाइट कितनी है, कितनी ऊंची है अन्नामुड़ी? 2000 कितनी है? याद नहीं है। अच्छा, दो मुक्का दे देंगे जी, कह रहे हैं कि नहीं याद है। चलिए जिनको याद है वो बताइएगा। चलिए दो हजार छह सौ पंचानबे है ना, शायद इतनी ही है, एक बार देखिएगा, दो हजार छह सौ पंचानबे है जहां तक, एक बार चेक कर लीजिएगा। आप देखते हैं अगला प्रश्न क्या है यहाँ पर। अगला प्रश्न है आपका, भारत के राष्ट्रीय पशु का वैज्ञानिक नाम क्या है? भारत के राष्ट्रीय पशु यानी कि हम किसकी बात कर रहे हैं? नेशनल एनिमल। तो इसका जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है? तो आपको बता दें, पहली बात तो है क्या राष्ट्रीय पशु? टाइगर, ठीक है। तो टाइगर का साइंटिफिक नेम क्या है? पैंथेरा टाइग्रिस। क्या है? पैंथेरा टिग्रिस, ठीक है। तो यही हमारा नेशनल एनिमल है। अगला प्रश्न देखिएगा, उत्तराखंड के टिहरी बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? उत्तराखंड में जो टिहरी बांध है वो किस नदी पर बना हुआ बांध है? ठीक है, सब चलिए बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। उत्तराखंड में जो टिहरी बांध है वो किस नदी पर है? तीस्ता आंसर आ रहा है। चलिए सी देखते हैं, ज्यादातर लोगों का आंसर है। एंड जय श्री कृष्ण स्मृति शाह, बिल्कुल सही है, भागीरथी नदी पर है। कौन सी नदी पर है? भागीरथी नदी पर टिहरी बांध है। अगला प्रश्न देखिएगा, किस नदी को तिब्बत में सांगपो के नाम से जाना जाता है? किस नाम से? सांगपो के नाम से किस नदी को हम जानते हैं? फटाफट से उत्तर दीजिएगा। ब्रह्मपुत्र, सिंधु, सतलज, तीस्ता। जी ब्रह्मपुत्र बिल्कुल सही है। तो जब जब हमारे देश में एंटर करती है ये ब्रह्मपुत्र नदी, यानी कि हमारे देश में कौन से देश से, से प्रवेश करती है? अरुणाचल प्रदेश से। तो जब यहाँ पे ये तिब्बत से होकर आती है तो इसका नाम क्या होता है? सांगपो। क्या होता है? सांगपो, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, छह से चौदह वर्ष के बच्चों को अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने के लिए कौन सा संवैधानिक संशोधन पारित किया गया था? यानी कि कौन सा संशोधन किया गया जिसके अंतर्गत जो प्राथमिक शिक्षा है उसे अनिवार्य कर दिया गया? सी आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही है। छियासीवां अमेंडमेंट कब हुआ था?
2002 में। इसके तहत क्या हुआ था? ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था। ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य ये क्या था? ये पेरेंट्स के लिए यानी कि माता पिता के लिए मौलिक कर्तव्य था कि वो अपने बच्चों को 6 से 14 साल के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा अनिवार्य रूप से प्रदान करें। अगला प्रश्न देखिएगा, किसको लाखबख्श के नाम से जाना जाता है? लाखबख्श के नाम से किसे जानते हैं? तो जल्दी से बताइएगा, लाखबख्श के नाम से किसे जाना जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश। अच्छा चलिए अब देखते हैं यहाँ पे राइट आंसर क्या है। राइट आंसर है कुतुबुद्दीन ऐबक। ठीक है, तो कुतुबुद्दीन ऐबक को ही हम लोग पील बख्श के नाम से भी जानते हैं, पील बख्श के नाम से भी जाना जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कौन सी मस्जिद का निर्माण कराया था? कुवतुल इस्लाम। कौन सी? कुवतुल इस्लाम। ये मस्जिद कहाँ पे है आपकी? दिल्ली में स्थित है। ठीक है, अच्छा मैंने परसों नरसों एक क्वेश्चन पूछा था कि किसको गुलामों का गुलाम कहा जाता है? इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस नदी का संबंध पंजाब से नहीं है? यानी कि वो कौन सी नदी है जो पंजाब राज्य से नहीं बहती है, जिसका संबंध पंजाब से नहीं है, ये आपको बताना है। सतलज, रावी, सिंधु, चिनाब, कौन सी नदी ऐसी है जो कि आपकी पंजाब में नहीं है, पंजाब में नहीं बहती है? जी मिथुन जी का आंसर आ रहा है D, Chenab, J and K and D, Smriti Shah D, Sindhu नदी। चलिए देखते हैं, आपको बता दें यहाँ पे सिंधु नदी का संबंध नहीं है। किसका? सिंधु नदी का संबंध पंजाब से नहीं है। बाकी आपकी सतलज, रावी और चिनाब ये तीनों ही आपके पंजाब से होकर गुजरती हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, बताइएगा मानव की मानव की सामान्य स्वस्थ आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? यहाँ पे क्या कहने का मतलब है, जैसे कि हमारी आंखें हैं यहाँ पर, अब हमें कोई चीज देखनी है तो हमें अपने आगे कितनी डिस्टेंस पर कोई ऑब्जेक्ट या कितनी दूरी पर कोई वस्तु रखनी चाहिए जिससे हमें स्पष्ट तौर पे दिखाई दे। ऐसा ना हो कि हमारी आंखों में बहुत तेज रोशनी आ रही है या धुंधला सा दिख रहा है, तो एकदम स्पष्ट किस पर होना चाहिए? 25 सेंटीमीटर, बिल्कुल सही है, तो 25 सेंटीमीटर की कम से कम दूरी होनी चाहिए। अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पर, ये मनुष्य की जो आंखें होती हैं वो किसी वस्तु का प्रतिबिंब, यानी कि अब मान लीजिए ये हमारी आंख है, ठीक है, ये हमारी आंख है, अब इस पर को कभी कोई भी चीज, या मान लीजिए सामने यहाँ कोई भी चीज रखी है, ये चीज हमें कब दिखाई देती है? जब इस चीज पर कहीं ना कहीं से क्या पड़ रहा होता है, कहीं ना कहीं से प्रकाश पड़ रहा होता है, और वो प्रकाश जब परावर्तित होता है, इस चीज पर प्रकाश पड़ा और ये प्रकाश की लाइट जो है परावर्तित होके हमारी आंख में आती है, तो हमारी आंख में कहाँ पर यही यही लाइट क्या करती है, इमेज बनाती है। इमेज यानी कि एक तरीके से प्रतिबिंब बनाती है। प्रतिबिंब का मतलब क्या है, जो चीज यहाँ पे रखी है उसी की फोटो बनाती है। तो ये कहाँ पर बनता है, ये हमारी रेटिना पर बनता है। कहाँ बनता है, हमारी रेटिना पर, ठीक है। आप देखते हैं अगला प्रश्न क्या है यहाँ पर, बताइएगा। अच्छा ये प्रश्न आपका हो चुका है। अगला प्रश्न क्या है, सिंधु सभ्यता में अग्निकुंड के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? अग्निकुंड का प्रयोग किस लिए किया जाता था? हवन करने के लिए। हवन करने के लिए जो वेदिका बनाई जाती थी हवन के लिए, उसमें अग्निकुंड कहाँ से मिले हैं? जी डी आंसर आ रहा है, Mohenjodaro and Jayashree Krishna, C Abhinav Kumar, Abhimanyu Kumar, D Mohit Yadav, B Nikita Sharma, D. देख यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, ए लोथल से मिले हैं। लोथल जिसे जहाजों की गोदी कहा जाता है, लोथल, लोथल से ही आपके अग्निकुंड भी मिले हैं, ठीक है। अग्निकुंड के साक्ष्य, जहां पर बंदरगाहों का शहर कहा जाता है या गोदी बाड़ा कहा जाता है, ठीक है। फिर से गलत, किसका गलत हो गया है? अच्छा तो लोथल से ही अग्निकुंड आपके मिले हैं, ठीक। अब यहाँ पर अब मैं बात करूं, फिर से एक बार बता दूं, जो भी बच्चे अभी तैयारी कर रहे हैं बिहार एसएससी इंटर लेवल की, तो क्वार्टरली बैच हमारा ज्वाइन कर लीजिए। इसमें सारी की सारी आपको लाइव क्लासेस, पीडीएफ सब कुछ आपको प्रोवाइड किया जाएगा। मैंने पहले भी बताया है कि ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि ऐप से आपको डेली क्लासेस की पीडीएफ भी मिलती रहेगी, ठीक है। तो ऐप का नाम आप सभी को पता है, नहीं पता है तो हम फिर से बता दे रहे हैं, md classes ऑफिशियल, ठीक है। तो ये प्रहार बैच आपका जो SSC GD 2024 की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए प्रहार बैच चल रहा है। ये सारी की सारी चीजें आपको मिलेंगी, ठीक है। यहाँ पे पूरी डिटेल दी हुई है। बाकी आप हमारे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सएप ग्रुप, हर चीज को ज्वाइन करके किसी भी तरीके की इंक्वायरी कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैंने फिर से आपको यहाँ पे बता दिया है, ठीक है। तो आज का सेशन कैसा लगा है या आज की तैयारी में आपका क्या इजाफा हुआ है या क्या बढ़ोतरी हुई है, ये सारी चीजें आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। तो ऐसे ही पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, keep learning, keep earning, because learning is earning. तो कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and take care.